नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स्ट नइन अवाज मैं हूँ आपके सांस सिराज बियार की राजनीती में जीतन रामाजी की चर्चा एक बार फिर से गूजने लगी है दरासल इसलिए जीतन रामाजी के कुल चार बिधायक हैं और वो एंडिये के साथ बिहार की सरकार में अपने दैटों रखते हैं लेकिन उनकी मांग लगतार उट रही है कि वो दो मंत्री पद चाहते हैं और ऐसे में बड़ा सवाल और बड़ी चिनोती बीजे पी और जेडियू के लिए भी है क्योंकि जीतन रामाजी लगतार इस बात का कहीं न कहीं संदेश दे रहे हैं कि उनके पास से जो है कॉंग्रिस लगतार ओफर दे रही है कि उन्हें मुख्यमंत्री बनाया जाएगा अगर वो कहीं न कहीं कॉंग्रिस से और आर जेडि से हाथ मिलाते हैं तो तो लगतार जी दली है इस जीतनरामाजी पर इसारी निगाहें जो सबकी टिकी हुई है क्यूंकि जीतनरामाजी अभी उनके बेटे को भले यी पद मिल चुका है मंत्री परिशद में जगा मिला लेकिन उससे खुशन नजर नहीं आ रहे हैं कहना है कि मेरा जो हक है मैं उसे ले कर रहूंगा और मेरे चार भी रहाएक है और दो मंत्री पद चाहिए यानि कहीं न कहीं बीजेपी ले एक बड़ी चुनोती हो सकती है कि जीतन रामाजी अगर एंडिये का साथ छोड़ते हैं तो फिर एक दम से नितिश कुमार की सरकार बि लगतार जीतन रामाजी के संपरक में थे जब नितिश कुमार ने इंडिया घटबंधन से रिस्ता तोड़ कर एंडिये में शामिल हो गयते उसके बास से रहूं गांदी जुह है लगतार जीतन रामाजी को कॉल कर रहे थे उनसे बात की और उन्हें इस बात का विश्वास दिलाय था या बात भी कही थी कि आप जो है अर्जेटी के साथ आईए हम आपको सीम बनाएंगे वहीं बता दें कि कॉंग्रिस के प्रदेश अध्याक्ष अकलीस प्रसाद सिंग उन्हों ने भी कहा था कि हम पहले से ही कह रहे हैं जीतन्रामाजी अगर हमारे साथ आते हैं तो मुख्य मंत्री हम उन्हें बनाएंगे ऐसे में जीतन्रामाजी इस बात को बखूबी भुना रहे हैं और लगातार वो जेडियो और बीजेपी को चुनवती दे रहे हैं कि मुझे बिपक्च से सीम बनाने का उफर आ रहा है लेकिन फिर भी मैं आपके साथ हूँ इसका पाउलट फिर कर पाएंगे फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहें नेक्षने नवाज के साथ